Bihar Live7 खबर की तह तक। आप Jehanabad में सरकारी कर्मी हैं और समय पर Office नहीं पहुंचते हैं तो अब संभल जाइए, क्योंकि Jehanabad जिला पदाधिकारी रिची पाण्डेय का नजर अब आप लोगों पर पड़ चुका है। आज Jehanabad जिला पदाधिकारी रिची पाण्डेय ने समाहरणालय स्थित विभिन्न विभागों में औचक निरीक्षण किया वैसे कर्मियों का जो समय पर कार्यालय नहीं पहुंचते हैं और उसमें 40 लोगों को उपस्थित नहीं पाया गया। सभी लोगों की हाजिरी काट दी गई और उन पर स्पष्टीकरण किया गया है, उनसे स्पष्टीकरण मांगा गया है, हिदायत दिया गया है। नमस्कार, मेरा नाम विक्रमादित्य है और आप देख रहे हैं Biharlive7। अगर Jehanabad में आप हैं और समय पर कार्यालय नहीं जाते हैं तो अब आपको संभलना पड़ेगा, क्योंकि Jehanabad के जिला पदाधिकारी रिची पाण्डेय आप जानते ही हैं, एक कड़क ऑफिसर, ईमानदार जिला पदाधिकारी और कर्तव्यनिष्ठ पदाधिकारी हैं। जहां से भी शिकायत मिलती है जिला पदाधिकारी उस शिकायत को सुनते हैं और सुनने के बाद उसे जांच भी करते हैं और उसमें दोषी लोगों पर कार्रवाई भी करते हैं। Jehanabad में लगातार इस तरीके की बात सामने आती रहती है कि जो सरकारी कर्मी हैं वो समय पर कार्यालय नहीं पहुंचते हैं, जिसके वजह से आम लोगों को जहां परेशानियों का सामना करना पड़ता है तो वही सरकारी कार्य जो है वो भी धीमी गति से आगे बढ़ती है, क्योंकि जब कर्मी पहुंचेंगे नहीं समय से तो फिर काम होगा कैसे। इस बात की जानकारी शायद जिला पदाधिकारी रिची पाण्डेय को भी लग गई थी और आज Jehanabad जिला पदाधिकारी रिची पाण्डेय ने समाहरणालय स्थित सभी विभागों में, सभी कार्यालयों में औचक निरीक्षण किया और औचक निरीक्षण इस बात के लिए किया गया कि कौन-कौन कर्मचारी समय पर Office नहीं पहुंचते हैं, किस-किस कार्यालय में समय पर कार्य शुरू नहीं होता है, कहां-कहां लोगों को इस बात से परेशानी होती है कि समय पर कर्मचारी नहीं आए हैं, कर्मी नहीं आए हैं तो जो है काम अभी नहीं होगा। आज Jehanabad जिला पदाधिकारी रिची पाण्डेय जब अपने समाहरणालय कैंपस के विभिन्न विभागों में, ऑफिसों में औचक निरीक्षण करने निकले तो वहां 40 कर्मी जो है समय पर Office नहीं पहुंचे थे। उन सभी 40 कर्मियों का जो है अटेंडेंस काट दिया गया और उनसे स्पष्टीकरण मांगा गया है। वहीं हिदायत भी दिया गया है कि अपना कार्य नियमित दिनचर्या में जो है समय पर आकर करें, ऐसा नहीं करने पर कार्रवाई किया जाएगा।
जिला पदाधिकारी ने जिन 40 व्यक्तियों को समय पर नहीं पाया, उन सभी का जहां अटेंडेंस काटा गया, उपस्थिति जो है वो काटा गया, तो वहीं स्पष्टीकरण मांगा गया है कि आखिर वो समय पर क्यों नहीं पहुंचे, क्या कारण रहा। और यह हिदायत भी दिया गया है कि आप लोग समय पर आइए और जनता का काम कीजिए। बहरहाल यह जो है कोई एक ऑफिस, एक कार्यालय की बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ समाहरणालय स्थित कार्यालयों में ही कर्मी समय पर नहीं आते हैं, बल्कि सरकारी कर्मियों का लेट जो है होना एक कह सकते हैं कि दिनचर्या लोग बना लिए हैं। हमेशा लेट आने का काम सरकारी कर्मियों के द्वारा किया जाता है और इसकी शिकायत भी लोग करते हैं। लेकिन अब देखना होगा कि इसकी शिकायत जहानाबाद जिला पदाधिकारी तक पहुंची है और जहानाबाद जिला पदाधिकारी इस पर एक्शन लिए हैं, उसके बाद किस तरीके से कर्मियों का जो है समय में बदलाव होता है, किस तरीके से जो लेट आने वाले कर्मी हैं वो समय पर लौटते हैं, या फिर अभी और औचक निरीक्षण करना पड़ता है जिला पदाधिकारी को। लेकिन इतना स्पष्ट है कि आज जिस तरीके से जिला पदाधिकारी का औचक निरीक्षण हुआ है, 40 कर्मियों से स्पष्टीकरण मांगा गया है, उससे कर्मियों में समय पर आने में रुचि बढ़ेगी और अगर सरकारी कर्मी समय पर ऑफिस आने लगेंगे तो जनता का काम भी होगा और ऑफिस में काम का बोझ भी कमेगा। बहरहाल जिला पदाधिकारी के इस औचक निरीक्षण और 40 जो कर्मी लेट आए थे, लेट जिन्हें पाया गया, उनका उपस्थिति काटना, स्पष्टीकरण मांगना, इन तमाम मुद्दों को लेकर आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, अपना प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।